हालो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब देखें आज मैं यह वाला डिजाइन लेके आई हूँ अगर आप कोई जालीदा डिजाइन ढूंड रहे हैं जो लेडी इस काडिकन्स या श्रॉग्स में या शॉल्ट्स में डालना हो तो आप इस डिजाइन को डाल सकते हैं यह डिजाइन यह वाला पोर्षिन जो है उन मेरे फ्रेंट पर रखा हुआ है और यह देखें इसर से बहुत सुन्दर लग रहा है यह डिजाइन जो है रिवर्सबल डिजाइन है इसकी बैक साइड भी बहुत सुन्दर बनके आती है इसलिए इसे आप शॉल्स पर डाल सकते हैं यह देख प्लस तीन प्लस लास्ट में दो फंदे एक्स्ट्रा तो इस वाले सेंपल में मैंने 26 फंदे रखे हुए हैं तो चलिए आज इस दिजाइन को बनाते हैं इस दिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 17 फंदे लिए हुए हैं 3 के मल्टिपल में 15 प्लस 2 17 फंदों को लि पैटन है यह तो इसमें फ्रंट साइट से हमने शुरू करना है डिजाइन को और कि देखिए पहले क्या करना है हमने पहले हम पहला पंदा जो है श्लिप कर लेंगे उसके बाद वाले को हमने सीधा बनाना है इस तरह और उसके बाद इन दोनों फंदों के बीच में से सिलाई को इस तरह से डालते हुए दो फंदों का एक सीधा फंदा यहां पर हमने बना लेना है इस तरह से यह देखिए इस तरह बीच में हम एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर से अब दो फंदों के आगे से लोग उठाएंगे और दो फंदो के बीच में से इस तरह सी लाई डालते हुए दो फंदों का हम एक सीधा फंदा यहाँ पर बना लेंगे इस तरह तो इसी तरह से हमने row 1 जो है अपनी complete करनी है एक सीधा फंदा बनाया फिर दो फंदों के आगे से लूप उठाया और दो फंदों के बीच में से एक सीधा फंदा उठाया एक फंदा सीधा बनाएंगे एक फंदा यहां से उठाएंगे दो फंदों के आगे से और दो फंदों के बीच में से यहीं दो फंदों के बीच में से हम एक सीधा फंद उठाएंगे एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और दो फंदों के बीच में से लूप उठाएंगे और इन दो के बीच में ही हमने एक फंदे को उठा लेना है इस तरह लास्ट में ये एक फंदा हमने simple बना लेना है इस तरह से तो इस तरह से हम ये row 1 जो है वो complete होती है row 2 back side पर देखिये हमने पहले फंदे को slip कर लेना है पहले और फिर देखिया आगे जो ये दो फंदे थे इन दो को सिलाई पर लेना है और उसके बाद उसके आगे वाले फंदे को भी सिलाई पर लेना है पहले हम धागे को दूसरे साइट कर लेंगे फिर इन तीन फंदो को सिलाई पर लेते हुए हमने इन्हें जो है सीधा एक बना लेना है अब इन फंदो को नहीं छोड़ना है इस तरह से हम एक फंदा उठाएंगे और फिर एक फंदा उठाने के बाद हम पहले वाले फंदे को तीनों में से जो सबसे आगे फंदा है ये वाला फंदा सामने वाले फंदे को उसको बनाएंगे इस तरह अब हम इन तीनों फंदों को छोड़ देंगे और अब हम धागे को इस तरह से आगे ले लेंगे और इस तरह हमारे यहां पर जाली पड़ जाएगी तो देखें फिर से क्या करना है तीन फंदों को लेंगे जो एक फंदे पर दो फंदे थे वो और उसके आगे जो एक फंदा था उसे सिलाई पर लेके हमने तीनों को साथ में बुनना है इस तरह इस तरह बुनने के बाद एक सामने वाले फंदे को हम दुबारा बुनेंगे इस तरह हमने यहाँ पर दो फंदे वापिस आएंगे और फिर इस तर धागे पीछे करके हम जाली डाल लेंगे यहां पर फिर से देखे बैक साइड पर बैक रूप पर हमारा यह पैटर्न रेगा तीन फंदों को साथ में निट करने के बाद पहले फंदे को दुबारा से निट करना है ऐसे फिर हम इसे छोड़ देंगे और जाली डालेंगे इस तरह फिर तीन फंदों को एकठा बनाने के बाद पहले फंदे को हम दुबारा से बनाएंगे और फिर इन तीनों फंदों को छोड़ देंगे जाली डालेंगे तीन फंदों को साथ में बुनेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे यहां पर इस तरह फिर सीधे फंदे को हम दुबारा बनाएंगे ऐसे और फिर हम इसे छोड़ देंगे और फिर धागे को ऐसे करके चाले जाल देंगे और यहां पर लास्ट फंदे को हम सीधा बना लेंगे तो यही हमारी दो रोज है अब देखिए अगली फ्रंट रोग कैसी पंड़नी है पहले फंदे को स्लप करने के बाद रागे को पीछे करने के बाद जाली वाल फंदा है इसे हमने सीधा बनाना है अब हमारे फंदे इस तरह से आएंगे नेक्स फंद रोज पर और फिर इन दो फंदों के आगे से हमने लूप उठाना है इस तरह और फिर दोनों फंदों के बीच में से हमने इस तरह से एक सीधा फंदा उठाना है फिर आगे जाली वला फंदा जो है उसे सीधा बनाना है फिर दो फंदों के आगे से हमने लूप उठाके दो फंदों को इस तरह से बुनना है फिर से तो अब आगे की हमारी फ्रंट रोस इस तरह से बनेंगी सारी यह इस तरह से जाली वल फंदा बीच में सीधा बनाएंगे और दो फंदों के आगे से इस तरह से लूप उठाते हुए दोनों फंदों के बीच में से इस तरह से करेंगे बैद दो इस तरह से हमारी रोब वन जो है वह हमने यांपर रिपीट कर लिया है अल्ञास के लास वह फंद को पीछे कर लेंगे तीन फंदे जो है वो हम सलाई पर लेके सीधा बनाएंगे ऐसे और फिर फ्रंट वाले को दोबारा बनाएंगे ऐसे धागे को ऐसे करके जाली डालेंगे तीन फंदों को एकठा बनाएंगे इस तरह पहले वाले फंदे को फिर से बुनेंगे ऐसे इस तरह से जाली डालेंगे और ये इस तरह जाली तीन फंदे साथ में फ्रेंट वाले को फिर से बुनेंगे फिर से भेंस के चाथ में बुल से सीधे बनेंगे और यहां पर से जाली त Illinois को सीध मालेंगे तो यहाँ पे जो है हमने अपने पैटन को दो सलाई के पैटन को रिपीट भी कर लिया है तो दिखें यहाँ पे भी यह बहुत सुंदर तरीके से बनना शुरू हो गया है अगर आपको बैक साइड का पोर्शन जाला अचा लगता है तो आप फ्रंट वाली एक सीधी सीधी रो देके आप इसी पैटन को बैक साइड से शुरू कर सकते हैं और इस वाले डिजाइन को फ्रंट में डाल सकते हैं झाल सकते हैं झाहर बैक साइड करते हैं झाल सकते हैं